नमस्कार, सबसे पहले आप सभी को वर्ष 2022 की शुभकामनाएँ। कैसा रहने वाला होगा यह नया साल? career, finance, स्वास्थ्य और पारिवारिक दृष्टि से कन्या राशि के जातकों के लिए आइए जानते हैं इस वीडियो में। ग्रह गोचर का क्या प्रभाव होगा इस वीडियो में हम जानेंगे। यह राशिफल आपकी चंद्र राशि और नामाक्षर पर आधारित है। सबसे पहले बात करें कन्या राशि के लोगों की, तो ये लोग काफी आकर्षक व्यक्तित्व के स्वामी होते हैं। संचालन में कुशल, कलाओं में निपुण और धनी रहते हैं। वाणी में मधुरता, बुद्धिमत्ता, विचारशीलता और व्यवहारिकता इनकी प्रमुख विशेषता है। अब बात करते हैं career की दृष्टि से, तो कैसा रहेगा वर्ष 2022 career की दृष्टि से? तो career के लिहाज से आपके लिए जनवरी, मार्च और जून के महीने काफ़ी बेहतर रहेंगे। मई की शुरुआत में कुछ लोगों को मनचाहा स्थानांतरण भी मिल सकता है, लेकिन इस वर्ष कुछ ऐसा भी आएगा जिसमें आपको निराश होना पड़ सकता है। वहीं कई मौके ऐसे भी होंगे जिसमें आपको सफलता का स्वाद मिलेगा। अपनी कुशल संवाद शैली से आप career में तरक्की करेंगे। नौकरी पेशा जातक पदोन्नति की उम्मीद कर सकते हैं। जो लोग वर्तमान में बेरोजगार हैं उन्हें इस वर्ष नौकरी मिल सकती है। अब बात करते हैं आर्थिक दृष्टि की, तो आर्थिक स्थिति, आर्थिक जीवन में आपको इस वर्ष बहुत ही उठापटक से गुजरना पड़ सकता है। साल की शुरुआत आर्थिक तौर पर कमजोर रहेगी, लेकिन धीरे-धीरे भाग्य का साथ मिलता दिखाई देगा, जिससे स्थितियों में भी सुधार देखा जाएगा। अप्रैल के पश्चात आपकी आमदनी में बढ़ोतरी और उन्नति के मार्ग प्रशस्त होंगे। आपकी आर्थिक स्थिति भी इस समय मजबूत नजर आएगी। हालाँकि जब बृहस्पति की स्थिति इस बात को भी दर्शाती है कि इस समय अवधि के दौरान आपका कर्ज या कोई बड़े खर्च होने की आशंका है। तो अब बात करते हैं स्वास्थ्य की दृष्टि से। स्वास्थ्य के लिए आज यह वर्ष अच्छा रहेगा। कोई बीमारी पहले से चली आ रही है तो इस दौरान आपको उससे पूरी तरह से मुक्ति मिल सकती है। हालाँकि अप्रैल से लेकर जुलाई तक का समय आपके स्वास्थ्य जीवन के लिए बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। अब आगे बात करते हैं पारिवारिक दृष्टि से। सो पारिवारिक दृष्टिकोण से आपको पारिवारिक जीवन के मोर्चे पर मिश्रित परिणाम हासिल होंगे, क्योंकि जहाँ इस साल की शुरुआत थोड़ी कमजोर रहने वाली है, वहीं साल का मध्य भाग औसत रहेगा और साल का अंतिम भाग आपके लिए बेहतरीन परिणाम लेकर आएगा। हालाँकि साल के मध्य में आपको अप्रैल से सितंबर के बीच कुछ पारिवारिक विवादों का सामना करना पड़ सकता है। अब बात करते हैं सामान्य उपाय की, जो सभी कन्या राशि के जातक कर सकते हैं। उपाय: वर्ष की शुरुआत भगवान गणपति को दूर्वा अर्पित करके, साथ ही आप गौ माता को हरा चारा और हरी सब्जियां खिलाकर कर सकते हैं।